दोस्तों खान पान में alsi के बीज का इस्तेमाल आज से ही नहीं बल्कि हज़ारों सालों से हो रहा है। आज पूरे विश्व में इसे खाने के रूप में इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें विटामिन बी वन, प्रोटीन, तांबा, मैग्नीज, ओमेगा थ्री एसिड, लिग्नन, इसके समेत कई माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भरपूर मात्रा में होती हैं और बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। बाज़ारों में मिलने वाले alsi के बीज पीले और भूरे रंग के होते हैं। alsi के बीज साबुत, पिसा हुआ या तेल समेत अलग अलग रूप में बाज़ार में उपलब्ध हैं। किसी भी रूप का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद होगा। तो ये जानते हैं alsi के बीज के चमत्कारी फ़ायदों के बारे में। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इसका पहला फ़ायदा ये डायबिटीज़ से बचाता है। alsi के बीज को वेजिटेरियन फ़िश कहा जाता है। इसमें ओमेगा फैटी एसिड्स और फाइबर्स ये भरपूर मात्रा में होता है और इसका सेवन करने से डायबिटीज, कैंसर, हार्ट संबंधी बीमारियों का खतरा बहुत हद तक कम हो जाता है। ब्रेस्ट कैंसर को रोकता है ये। alsi के बीज खाने से ब्रेस्ट कैंसर और कोलोरेक्टल कैंसर की संभावना कम हो जाती है। जानवर पर किए गए प्रयोग के बाद पता चला दोस्तों कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स जो alsi के बीज में प्रचुर मात्रा में होता है, ये ट्यूमर को घटाता है। प्रयोग के दौरान बताया गया कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स नुकसान नुकसान पहुंचाने वाले बॉडी सेल को दूसरे सेल से चिपकने से रोकता है। alsi के बीज में मौजूद लिग्नन ट्यूमर को काम करने से रोकता है। इसी वजह से ट्यूमर नया ब्लड नहीं बना पाता है और कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित रखता है। alsi के बीज का सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहता है। दोस्तों, लावा स्टेट यूनिवर्सिटी के न्यूट्रिशन डिपार्टमेंट के रिसर्च में पाया गया है कि जो लोग alsi के बीज का सेवन करते हैं उनमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है। ओमेगा एसिड कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रण में रखता है। पीरियड्स में गड़बड़ी को रोकता है। दोस्तों, सोसाइटी फॉर इंटीग्रेटिव अर्गोलॉजी ने अपनी स्टडी में पाया है कि जो महिलाएं alsi के बीज का सेवन करती हैं उन्हें पीरियड्स में गड़बड़ी का सामना नहीं करना पड़ता। स्टडी के मुताबिक जैसे हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी काम करती है, alsi के बीज भी उसी तरह का असर दिखाते हैं। alsi के बीज खाने से ब्लड शुगर कंट्रोल में रहता है। इसमें मौजूद लिग्नन पोषक पदार्थ ब्लड ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। दोस्तों, टिश्यू को रेडिएशन से बचाता है। alsi का बीज बॉडी टिश्यू को रेडिएशन से बचाता है। एंटीऑक्सीडेंट्स फूड के तौर पर alsi के बीज का इस्तेमाल किया जाता है।
दोस्तों, रिसर्च में यही पता चला है कि omega three fatty acid heart system को स्मूथ करता है। इसके सेवन से हार्ट बीट नॉर्मल रहती है और कुछ स्टडी में यही पाया गया है कि यह ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में करता है। अगर आपका हार्ट सिस्टम स्मूथ है और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में है तो हार्ट से संबंधित प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। alsi के बीज खाने से वज़न कंट्रोल में रहता है। इसके अलावा यह ब्लड में मौजूद शुगर लेवल को मेंटेन रखता है और साथ ही खाने के दौरान शुगर लेवल पाँच गुना तक बढ़ जाती है, जिससे आप संयमित मात्रा में इसे खाना खाते हैं। कब्ज के बीज कब्ज को दूर करता है दोस्तों। alsi के बीज का सेवन करने से कब्ज की समस्या दूर हो जाती है। तो दोस्तों, ये थे alsi के बेहतरीन फ़ायदे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।